karan johar का शो कोफ़ी विथ karan अपने आप में खास इसलिए हो जाता है क्योंकि हर टॉप सेलिब्रिटी, हर बड़ा एक्टर एक्ट्रेस आकर के यहाँ पर अपने वो राज खोलता है जिनके बारे में वह किसी और प्लेटफॉर्म पर बात करते हुए नहीं दिखता है। अब karan johar के शो में पहुंची दीपिका पादुकोण और ranveer singh। यहाँ पर दीपिका और रणवीर के बीच कुछ ऐसी बातें हुई हैं जो सोशल मीडिया पर काफ़ी ट्रेंड कर रही हैं। Coffee with karan के सीजन आठ के पहले एपिसोड में दीपिका और रणवीर गेस्ट बनकर पहुंचे। इस दौरान अपनी लव स्टोरी के बारे में बताते हुए दीपिका वह सब कुछ बोल गई जो शायद वह कभी नहीं बोलना चाहती होंगी। दीपिका ने बताया कि वह रिश्ते की शुरुआत में ranveer singh के साथ सीरियस नहीं थी। रणबीर के अलावा वह एक ही वक्त पर तीन और लोगों को डेट कर रही थी। जब दीपिका यह बात कह रही थी तब रणबीर का मुंह भी उतर गया था। दीपिका ने आगे कहा, मैं सिंगल रहना चाहती थी क्योंकि मैं दो बहुत मुश्किल रिलेशनशिप से निकली थी। मैं किसी के साथ कमिटेड नहीं होना चाहती थी। शुरुआत में रणबीर के साथ भी सीरियस नहीं थी और मैं बस मज़े करना चाहती थी। हमारे बीच कोई कमिटमेंट नहीं था। मैं दूसरे लोगों से मिल रही थी लेकिन मुझे किसी में इंटरेस्ट नहीं आ रहा था और ना ही मैं उनसे मिलकर एक्साइटेड हो रही थी। दीपिका बोलती है, है कि हम इस पर बाद में बात करेंगे। रणबीर और दीपिका की यह तकरार शो के अंदर हुई है। हालांकि इससे पहले जूम को दिए एक इंटरव्यू में दीपिका ने अपने एक्स बॉयफ्रेंड रणबीर कपूर के सामने कहा था कि वह रिलेशनशिप में हमेशा बहुत लॉयल रहती हैं। उन्होंने कभी किसी को धोखा नहीं दिया। जब भी वह किसी रिलेशनशिप में आती है तो अपना हंड्रेड परसेंट देती है। चलिए इस वीडियो में हम आपको दीपिका पादुकोण के लव अफेयर्स के बारे में बताते हैं जिनके बारे में जानकर आप हैरान हो जाओगे। यह जानने के बाद आप सोच में पड़ जाएंगे कि क्या सच में ऐसा है। दीपिका पादुकोण का जन्म पाँच जनवरी उन्नीस सौ छियासी को डेनमार्क के कोपेनहेगन में हुआ था। दीपिका के पिता का नाम प्रकाश पादुकोण है जो कि इंटरनेशनल लेवल पर भारतीय बैडमिंटन खिलाड़ी रह चुके हैं और इनकी मां का नाम उज्ज्वला पादुकोण है जो कि एक ट्रैवल एजेंट है। दीपिका की एक छोटी बहन भी है जिनका नाम अनीशा पादुकोण है जो एक प्रोफेशनल गोल्फ प्लेयर है। जब दीपिका एक साल की थी तब इनका परिवार बेंगलोर शिफ्ट हो गया। दीपिका ने अपनी स्कूली शिक्षा बेंगलोर से पूरी की थी। दीपिका कन्नड़ फिल्म में काम करते हुए अपनी पहली फिल्म ऐश्वर्या की। इसके बाद साल दो हज़ार सात में bollywood में डेब्यू भी हो गया। फिल्म का नाम था ओम शांति ओम। इनकी पहली फिल्म बड़े लेवल पर हिट साबित हुई। दीपिका की पहली हिंदी फिल्म ओम शांति ओम हिट हुई तो दीपिका रातों रात स्टार बन गई। इसके बाद दीपिका ने कई बड़े-बड़े बजट की फिल्मों में काम किया जैसे Bachna Ae Haseeno, Chandni Chowk to China, love Aajkal और हाउसफुल जैसी मूवी में स्टार्ट किया।